So hello friends welcome to Asma Art Studio तो जैसा कि आप देख रहे हैं ना, आज मेरे पास स्टील का छोटा सा बॉक्स है और इसकी हालत एकदम ख़राब हुई हुई है। इसके अंदर इतने सारे डेंट पड़े हुए हैं ना, और अब इसके अंदर की कंडीशन चेक करें ज़रा। काफ़ी सारा जंग भी लगा हुआ है और बाहर से भी बिल्कुल ही अच्छी नहीं लग रही। तो आज हम इस क्यूट से कंटेनर को एक मेक ओवर देंगे और ये मैंने अपने हाथों पे थोड़ा सा गंद मारा था, जैसा लगाया हुआ है इग्नोर इट. आप इस डब्बे की कंडीशन देख लें अच्छी तरह से, ये मेरी छोटी कज़न ने मुझे दी है और उसने कहा था आप ही इसको पेंट कर दें। मैं कहा था चलो ठीक है, काफ़ी दिनों से मेरे पास पड़ी है तो आज मैं इसको फाइनली पेंट करने वाली हूँ। और ये सबसे पहले मैं जैसो लगाऊंगी एक फ़ैन ब्रश के साथ। इसके साथ जैसो लगाना काफ़ी ईजी हो जाता है। जैसो लगाने से होगा ये कि एक तो ना ये चिपक जाएगा स्टील कंटेनर पे और दूसरा हम इसके ऊपर ईजीली पेंट कर सकेंगे। और मुझे इतना मज़ा आता है ना किसी भी रफ़ सी चीज़ को पहले प्योर वाइट पेंट कर दो और उसके ऊपर अपनी मर्ज़ी से जैसे मर्ज़ी कलर्स करो। तो मैं इसका ढक्कन खोल लेती हूँ और अब इसके अंदर बाहर ना हर जगह पे मैं एक लेयर लगा दूँगी जैसो की। ओके, आप देख सकते हैं अंदर रस्ट वगैरह हुआ काफ़ी। तो अब मैंने इसको अच्छे से साफ़ करने के बाद इस पर जैसो लगा दिया। आपके घर में भी अगर कोई बेकार चीज़ पड़ी हो ना तो उसको फेंका मत करें, उसको अपने से रेनोवेट करने की कोशिश किया करें। आप यकीन करें जो पुरानी चीज़ें होती हैं जब हम उनको रेनोवेट करते हैं ना वो इतनी ज़्यादा प्यारी लगती हैं कि हमारा नई चीज़ लेने का दिल ही नहीं जाता। ओके, तो आपके घर में जो भी कोई फालतू सामान वगैरह हो आप उसको अच्छे से रेनोवेट करके यूज़ किया करें। तो दोस्तों जैसे लगाने के बाद अब मैं बनाऊंगी पेस्टल शेड्स। तो सबसे पहले मैंने एक एम्प्टी कंटेनर लिया है, उसके अंदर मैंने वाइट कलर का पेंट डाल दिया है और अब मैं इसके अंदर ना हर कलर का एक एक ड्रॉप डालूंगी ताकि बिल्कुल लाइट टोन में मुझे कलर्स मिल जाएं। अपनी पसंद के मैंने कलर्स तैयार कर लेने हैं और उसके बाद जब ये रेडी हो जाएंगे तो फिर हम पेंटिंग स्टार्ट कर देंगे। तो ये सारे पेंट्स मैंने ब्लू बर्ड से लिए हैं, अगर आपको भी चाहिए हो तो ब्लू बर्ड इंस्टाग्राम विज़िट करें। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने दो तीन कोट्स कर दिए हैं जैसे कि और कितनी प्लेन और स्मूथ सरफेस रेडी हो गई है। तो अब ना मैं इसके ऊपर सबसे पहले एक बैकग्राउंड कलर करूँगी। तो मैंने सोचा है मैं इसके ऊपर एक मज़ेदार सी ग्रीन सा शेड करूँ, बिल्कुल मिंट फ्लेवर का। मुझे ये कलर इतना ज़्यादा पसंद है। मैंने वाइट, डार्क ब्लू और थोड़ा सा पैरेट कलर मिक्स किया था और ये क्यूट सी शेड तैयार कर ली और अब मैं इसको अच्छे से इस पूरी डिब्बी के ऊपर लगा दूँगी। तो दोस्तों इसी बात में मुझे कमेंट करके बताएं कि आपका फेवरेट कलर कौन सा है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो ना, इंतज़ार किस बात का है। तो दोस्तों अब तकरीबन ये पेंट तो कंप्लीट होने वाला है। अब मैं इसको ड्राई करने के लिए एक साइड पे रख दूँगी और अब मैं इसके बाद पेंट करूँगी इसके कैप पे। तो कैप के लिए मैंने पिंक कलर चूज़ किया है। मुझे पहले समझ नहीं आ रही थी कि मैं कौन सा कलर करूँ, उसके ऊपर मैं कौन सी डिज़ाइनिंग करूँ, लेकिन मैंने जब सारी कलर की शेड्स बनाई ना उसमें से सबसे ज़्यादा क्यूट मुझे पिंक लग रहा था। तो मैंने डिसाइड किया कि चलो कैप पे हम पिंक कलर करते हैं। और इसको आज मैं इतना सिंपल सा पेंट करूँगी ना कि अगर आपके घर भी ऐसी कोई फ़िज़ूल सी चीज़ पड़ी हुई है ना उसको भी आप अच्छे से पेंट करके खूबसूरत सी लुक दे सकते हैं। तो जब तक ये पेंट ड्राई हो ले तब तक मैं सोच लूँ कि इसके ऊपर करना क्या है।
तो फाइनली दोस्तों ये ड्राई हो चुका है और मैंने सोचा कि मैं इसके ऊपर एक क्यूट सा वाइट रैबिट फेस बनाऊंगी। ये छोटे छोटे डिटेलिंग ब्रशेज़ मैंने दराज से मंगवाए थे। वहाँ पिक्चर्स में तो इतने बारीक और इतने खूबसूरत लग रहे थे, लेकिन जब घर आए अब यकीन करें आगे से इतने थिक है ना ये, ये बिल्कुल भी मतलब पतले वाले ब्रशेज़ नहीं है। मुझे थोड़ा अफसोस भी हुआ था, लेकिन खैर कोई नहीं, अब मैं इसी के साथ काम वगैरह कर रही हूँ। और ये मैंने एक्रेलिक मार्कर यूज़ किया है इसके आसपास स्टार्स बनाने के लिए। और आपको एक दुख की बात बताऊँ, मेरा ब्लैक एक्रेलिक मार्कर पता नहीं कहाँ पे खो गया है, मुझे मिलने नहीं रहा। मैं इतना खुश थी ना कि फ़र्स्ट टाइम मैं ट्राई करूँगी एक्रेलिक पेंट्स करने के बाद ना उसको ब्लैक मार्कर से मैं आउटलाइन कर दूँगी, लेकिन वो ही कलर मेरा गुम गया, इसलिए मुझे मजबूरन ब्रश के साथ ही डिटेलिंग करनी पड़ रही है। और आप देख रहे हैं मुझे काफ़ी सारा टाइम लग रहा है, तो मैं इसको जल्दी जल्दी से डिटेल कर दूँगी और हम इस पर जो भी चीज़ें बनाएंगे उसको बिल्कुल इस तरह से डिटेलिंग करेंगे। और ये नन्ही नन्ही सी आंखें बन गई और अब मैं इसकी पिंक पिंक चीक्स बनाऊंगी एंड that's it. तो फाइनली मेरा ये कंटेनर ड्राई हो चुका है और अब मैं इसके ऊपर एक क्यूट सी स्ट्रॉबेरी पेंट करूँगी। मुझे हर चीज़ के ऊपर स्ट्रॉबेरीज़ बनाना इतना ज़्यादा पसंद है। आपको पता है अगर कोई चीज़ नहीं भी क्यूट लग रही होती ना, उस पर आप स्ट्रॉबेरी बना दें और वो चीज़ इतनी ज़्यादा क्यूट लगने लग जाएगी बिला वजह, ठीक है। इसलिए मैंने इसको भी थोड़ा क्यूट लुक देने के लिए इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी बनाई है और आप देख सकते हैं इसके अंदर वाली साइड पे मैंने ऑरेंज कलर का पेंट कर दिया है। और अब जल्दी से मैं इसके छोटे छोटे से पत्ते बना दूँगी और साइड पे मैं बनाऊँगी तीन नन्हे से क्यूट हार्ट्स। तो हार्ट्स बनाने के लिए भी मैं डिटेलिंग ब्रशेस का यूज़ कर रही हूँ और यहाँ पे मैंने जो शेड्स बनाई हैं उन्हीं के साथ मैं ये हार्ट्स बनाऊँगी। तो अब बारी आई स्ट्रॉबेरी की डिटेलिंग की। और मैं सही बताऊँ, मुझे आउटलाइन करते हुए इतना ज़्यादा मसला हो रहा है ना, मैं सोच रही हूँ वो जो नेल पेंट पे करने के लिए इंतहाई बारीक ब्रशेज़ मिलते हैं ना, मैं वो मंगवाती हूँ और उनके साथ मैं पेंटिंग करती हूँ। तो फ़िलहाल इसकी तो डिटेलिंग हो चुकी है। अब इस तरह ही मैं बाकी पैटर्न्स भी ड्रॉ कर लूँगी। और यहाँ मैं छोटे छोटे से रंग बिरंगे फ्लैग्स बना रही हूँ, जब मुझे नहीं पता किस कंट्री के हैं, बस किसी सेलिब्रेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं, हर कोई इसको यूँ डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ कर लेता है। इसलिए आज मैं भी ना इसके ऊपर ये वाला पैटर्न बनाऊँगी, क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों को देखा है ऐसे पैटर्न्स बनाते हुए और काफ़ी क्यूट लगते हैं। तो आज ना मेरा क्यूट थीम है, हर चीज़ हमने बस क्यूट क्यूट ही करनी है, इसीलिए ये छोटे छोटे से फ्लैग्स बना रही हूँ मैं। रैंडम रेनबो शेड्स यूज़ करके ना इसके ऊपर मैं कलर फिल कर दूँगी और ये वाला मुझे अच्छा लगा, इसके ऊपर मैं पिंक कर दूँगी। और नेक्स्ट पोर्शन में मैं बना रही हूँ छोटा सा चूज़ा। मुझे चूज़ा तो सबको ही बहुत क्यूट लगता है ना, येलो वाला चूज़ा बना रही हूँ। आपको पता है इससे पहले भी मैंने इसके ऊपर येलो पेंट किया, लेकिन वो बिल्कुल भी नहीं इसके ऊपर लगा। मुझे इतना दुख हो रहा था ना, और क्योंकि मैंने बैकग्राउंड पे वाइट कलर नहीं किया, मैंने इस पर डायरेक्ट पेंट अप्लाई किया, लेकिन बैकग्राउंड ऑलरेडी ग्रीन थी, इसलिए चूज़े का भी काफ़ी सारा ग्रीन ग्रीन कलर आ रहा था और मुझे बिल्कुल पीले रंग का चूज़ा चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो मैंने क्या किया, मैंने इसके ऊपर सिंगल लेयर अप्लाई करने के बाद इस पर काफ़ी ढेर सारी लेयर्स लगाई, तब जाके ना बैकग्राउंड कहीं बिल्कुल छुप गई थी और तब बिल्कुल अच्छा सा एक चूज़ा मुझे मिल गया था। मतलब चूज़े की एक अच्छी सी पिक्चर तैयार हो गई थी।
अब मैं इसको जल्दी जल्दी से कोट कर लूँगी और लास्ट पे इसको डिटेल कर देंगे। तो जब तक ड्राई होता है तब तक मैं नेक्स्ट एक छोटा सा कप केक बनाऊंगी। यहाँ पे मैंने कोई डिटेलिंग ब्रश यूज़ नहीं किया, यहाँ मैंने एक्रेलिक मार्कर यूज़ किए हैं क्योंकि मैं कब से ख्वार हो रही हूँ उन ब्रशेज़ के साथ काम करना एक तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है और डिटेलिंग मुझसे नहीं हो रही। तो यहाँ एक्रेलिक मार्कर के साथ काम करना बहुत ईजी है, इतना ईजीली मेरा काम हो गया, मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हुई। आपको पता ही भी मैंने दराज से मंगवाए हैं, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का ये मेरा पैकेज आया था एक्रेलिक मार्कर्स का और इसमें इतनी थोड़ी क्वांटिटी है, इतनी थोड़ी कि मैं आपको बता नहीं सकती। कुछ मार्कर्स बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ इतने पतले हैं उनमें से बिल्कुल पानी की तरह पतला पेंट निकल रहा है। और आपको पता है मेरे कुछ पेंट्स इसमें से ऑलरेडी ड्राई निकले हैं। एक मेरा येलो कलर का एक मार्कर है वो भी ड्राई निकला है। मुझे इतना अफसोस हो रहा है कि इतना ज़्यादा पैसा लगाने के बावजूद मेरे मार्कर ख़राब हैं, लेकिन हर कोई नहीं, जितना भी है उसने उन्होंने अच्छा काम कर दिया। और अब मैं फाइनली ब्लैक डिटेलिंग ब्रश के साथ ही इसकी डिटेलिंग करूँगी क्योंकि मार्कर तो मेरा अल्लाह जानता है कहाँ गुम गया है। ओके, अब मैं जल्दी जल्दी से इसकी डिटेलिंग और हाईलाइट्स ऐड कर दूँगी और सारी डिब्बी हम यूँ कंप्लीट कर लेंगे। और फाइनली, और ये है मेरी फ़ाइनल लुक, कितनी क्यूट लग रही है। और ये चूज़ा था जो मैंने बनाया था, कितना प्यारा है। और ये है कप केक, और नीचे मैंने पेंट नहीं किया, और अंदर मैंने ऑरेंज कलर का पेंट कर दिया, बिल्कुल ऑरेंज आइसक्रीम की तरह। और ये मेरा रैबिट वाला कैप। तो दोस्तों आपको ये क्यूट सी रेनोवेशन कैसी लगी मुझे जल्दी से कमेंट करके बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों पेंट अच्छे से ड्राई हो चुका है, अब मैं इसके ऊपर वार्निश का एक कोट लगा दूंगी, बस इतना ही वार्निश, और ये कंप्लीट बॉक्स पे इजीली लग जाएगा। तो ये मेरे पास यूनिकॉर्न वाला ब्रश है, इसके काफ़ी कलरफुल ब्रसल्स हैं और अब मैं इसके साथ अच्छे से वार्निश अप्लाई कर दूंगी। अच्छा, वार्निश लगाने के लिए आपको हमेशा एक सॉफ्ट ब्रश का यूज़ करना चाहिए। अगर आप हार्ड वाला ब्रश यूज़ करेंगे तो वो वार्निश में स्ट्रोक्स ऐड कर देगा। तो अब मैं इसको अच्छे से वार्निश कर दूंगी और इस ये अच्छे से सील हो जाएगा और फ्यूचर में इसका कलर इतनी जल्दी फेड नहीं होगा और ये पील ऑफ भी नहीं होगा और इसमें अच्छी सी शाइन भी आ जाएगी। मुझे इस डब्बी पे पेंट करके इतना ज़्यादा मज़ा आया है। आपने मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है क्योंकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में हम ऐसे काफ़ी रैंडम ऑब्जेक्ट्स पे पेंट करने वाले हैं। और अब मैं इसके कैप को भी अच्छे से वार्निश कर दूंगी और रेडी हो जाएगी मेरी क्यूट सी नन्ही मुन्नी सी डब्बी।
अस्सलाम वालेकुम। ये आपको डब्बी किस कैसे लगी?
मुझको ये डब्बी बहुत अच्छी लगी।
क्या कहूँ?
<laughs> और मैंने अपनी तरफ से ये टर्न टेबल बनाया है क्योंकि अभी मैंने बाज़ार से कोई नहीं ख़रीदी नहीं हुई। और ये कैसी लगी मेरी टर्न टेबल, इसके ऊपर ना ज़बरदस्ती मैं इस बॉक्स को रख के घुमा रही हूँ। खैर कोई नहीं, आपको ये वीडियो कैसी लगी आपने मुझे कमेंट करके जल्दी से बताना है।
जब आप छोटे होते थे फिर आप घड़ी आपकी घूमती है।
हाँ हाँ।